हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ श्वेता। Shweta's Kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ फुल Tandoori Chicken, वो भी घर पे। देखिए ये बाहर से कितना क्रिस्पी है और अंदर से बहुत ही ज़्यादा जूसी है। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। ये 900 ग्राम Whole Chicken है। इसे अच्छे से वॉश कर ली हूँ। सबसे पहले इसमें कट्स लगाऊंगी और कट्स डीप ही होना चाहिए ताकि मसाले अंदर तक अच्छे से लग जाए। देखिए मैं किस तरह से कट्स लगा रही हूँ और सभी जगह अच्छे से कट लगाएं ताकि इसमें मसाले अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो जाए। इस चिकन में जब कट्स अच्छे से लग जाएं तब इसमें मैं दो डिफरेंट तरीके से मैरिनेट की हूँ। फर्स्ट मैरिनेट मैं की हूँ लेमन वाटर और नमक से। इस पूरे चिकन में लेमन वाटर और नमक को अच्छी तरह से लगाकर ढककर 15 मिनट के लिए छोड़ दी हूँ। जब तक ये मैरिनेट हो रहा है तब तक चलिए सेकंड मसाले का मैरिनेशन स्टार्ट करने के लिए मसाले प्रिपेयर कर लेती हूँ। सबसे पहले एक बाउल में एक चम्मच हल्दी पाउडर, वन एंड हाफ चम्मच लाल मिर्च पाउडर, वन एंड हाफ चम्मच जीरा पाउडर, वन एंड हाफ चम्मच धनिया पाउडर, हाफ चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, दो चम्मच लहसुन का पेस्ट, एक चम्मच अदरक का पेस्ट। सारे मसाले तो हमने डाल दिया है। अब इन मसालों को अच्छे से मिक्स करके एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो पेस्ट तैयार करने के लिए यहाँ मैं तीन से चार चम्मच दही ली हूँ और दही डाल दूँगी। चिकन मैरिनेट करना है तो दही तो आपको डालनी ही होगी। दही के साथ यहाँ मैं तीन चम्मच मेल्टेड बटर डाल रही हूँ। आप इसके जगह घी भी डाल सकते हैं। ये बटर मेरा घर का ही बना हुआ है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, वहां जाकर चेक कर लें। मैं इसका वीडियो पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ। सारे Ingredients को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें रेड कलर का फूड कलर भी इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि चिकन का कलर आपका बहुत ही अच्छा लगे देखने में।
मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। ये चिकन में लगने के लिए बिल्कुल तैयार है। पंद्रह मिनट हो चुका है। चलिए अब सेकंड मैरिनेशन से मैरिनेट कर लेते हैं। हाथों के हेल्प से अच्छी तरह से चिकन के चिकन में लगाएं चारों तरफ से। देखिए ये जो कट्स हमने लगाए थे इसके अंदर अच्छे से फिल करें ताकि मसाले अच्छी तरह से अंदर अंदर तक लग जाए। चिकन में मसाले अच्छी तरह से लग चुका है। अब इसे तीन से चार घंटे के लिए मैरिनेट करने के लिए रख देंगे रेफ्रिजरेटर में। चार घंटा हो चुका है, रेफ्रिजरेटर से बाहर निकाल ली हूँ। अब इसमें तीन से चार चम्मच मेल्टेड बटर डाल दूंगी ताकि चिकन ड्राई ना लगे, जूसी लगे। चारों तरफ से अच्छी तरह फैला लूँगी बटर को। नीचे देखिए मैंने एक प्लेट रखा है, ऊपर से नेट रखी हूँ। इसके ऊपर मैं चिकन रखूँगी ताकि चिकन के मसाले जो भी ड्रिप करें वो इस प्लेट में गिरे और जो भी ये मसाले हमारे बचे हुए हैं उसे चिकन के ऊपर लगा दे। चिकन को मैं चारों तरफ से दिखा रही हूँ। देखिए ये कितने अच्छे तरह से मसाले इसमें लगे हुए हैं। और कुछ मसाले मेरे और बच गए थे तो मैंने क्या किया, बड़े आलू को बिना छीले उसे लंबे पीसेस में काट ली और मसाले में अच्छी तरह से मिक्स करके नीचे जो प्लेट रखी हूँ उसमें रख दी हूँ। चलिए अब microwave में चिकन को रख देते हैं। प्लेट को नीचे ज़रूर रखें ताकि चिकन से जो भी मसाले ड्रिप करे वो इस प्लेट में रखे आलू में ही गिरे, जिससे microwave गंदा नहीं होगा। और जो ये प्लेट है वो microwave सेफ प्लेट ही है। ये LG का charcoal light wave technology micro oven है जो कि फुल्ली ऑटोमेटिक है। इसे ऑन करने के लिए चारकोल सेटिंग को प्रेस करना है। चारकोल में 35 सेटिंग है और इसमें 35 रेसिपीज हैं, जिसमें फर्स्ट नंबर Tandoori Chicken है। पहले डायल को फर्स्ट टाइम रोटेट करेंगे। ये खुद ही 35 मिनट का टाइमिंग ले लेगा। फिर स्टार्ट बटन को ऑन कर देंगे।
Three to four time butter से ग्रीसिंग कर दीजिएगा ताकि चिकन में मॉइस्ट बना रहे और ये ड्राई ना लगे और ये टेस्टी भी लगेगा। यदि चिकन का साइज़ छोटा है तो ये 35 टू 40 मिनट्स में पक जाएगा, लेकिन चिकन का साइज़ यदि बड़ा है तो, तो इसकी टाइमिंग बढ़ा दूंगी और चिकन को बीच-बीच में चेक करती रहूँगी ताकि चिकन अच्छे से पक जाए। ये चिकन अभी पूरी तरह से पका नहीं है, इसलिए मैं इसकी टाइमिंग और बढ़ा दे रही हूँ। चलिए चेक कर लेते हैं चिकन पका है कि नहीं। ये चिकन तैयार है, देखिए इसका कलर कितना अच्छा आया है। अब इसे microwave से निकाल लूँगी। ये देखने में कितना अच्छा लग रहा है, कलर भी परफेक्ट आया है। चलिए इसकी अब प्लेटिंग कर लेते हैं। कुछ क्रिस्पी सैलेड और अपनी मनपसंद चटनी के साथ इसे एंजॉय करें। देखिए मैं इसका पीस तोड़कर दिखा रही हूँ, ये कितनी अच्छी तरह से पक चुका है। ये बाहर से क्रिस्पी और अंदर से जूसी है। देखिए ये कितने अच्छी तरह से पक चुका है। मुझे इस चिकन को पकाने में एक घंटा का टाइम लगा है। साथ ही साथ ये आलू भी अच्छी तरह से ग्रिल हो चुका है। ये वीडियो कैसी लगी, पसंद आई तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक, शेयर और बेल आइकन भी प्रेस करना ना भूलें। Thank you.